हेलो फ्रेंड, नमस्कार। तो आज फिर आ गए एक नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में आपको YouTube channel कैसे बनाना है ये बताने जा रहे हैं। आप कैसे बना सकते हैं एक अच्छा सा YouTube channel. तो फ्रेंड, इसके लिए आपको सबसे पहले youtube ऐप को ओपन कर लेना होगा। तो ये मेरा youtube ऐप है फ्रेंड, हम इसको ओपन कर लेते हैं। आप वीडियो में बने रहिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। स्टेप बाय स्टेप मैं सिखाऊंगी कि कैसे YouTube channel बनाया जाता है और अच्छा से इसको कस्टमाइज़ वगैरह करना भी सिखाऊंगी। तो ये पहले ओपन कर लीजिए, उसके बाद आपको अपना लोगो देखिएगा। यहाँ पे देखिए कॉर्नर में आपको नीचे के साइड आपको यहाँ यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो यू या आप जो लिखा हुआ है, मेरा जो फिंगर लग रहा है, आपको जस्ट यहाँ आपको अपना लोगो दिखेगा, वहीं पे आपको क्लिक कर देना है फ्रेंड। देखिए इस टाइप से अब हम क्लिक कर दिए। अब यहाँ पे देखिए आ गया है स्विच अकाउंट आपको लिखा होगा या खाता बदले, तो उसी वाले ऑप्शन पे आपको जनरली क्लिक कर देना है। तो खाता बदले वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे आपको जितना सारा आईडी चैनल वगैरह का बना हुआ वो सारा ओपन होके आ जाएगा। तो आपको इसमें क्या करना है फ्रेंड, सिंपल सा जो आप पहले से जो आईडी बना रखे हैं उस पर बिल्कुल भी काम ना करें। आप फिर से एक नया जीमेल आईडी बनाएं, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कोई सा परेशानी वगैरह हो सकता है या आप ये पासवर्ड वगैरह अगर भूल गए होंगे तो बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो चलिए हम एक नया सा पहले हम जीमेल आईडी को create कर लेंगे और उसी से हम नया चैनल को ओपन करेंगे। तो इसके लिए फ्रेंड ये प्लस वाले जो निशान आपको दिख रहा है यहाँ ओपन, यहाँ पे देखिए आपको उसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए हम यहाँ पे हम क्लिक कर ले रहे हैं। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस आता है। यूज़ पैटर्न हमें कर लेते हैं। चलिए हम अपना पहले लॉक को ओपन कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए लॉक ओपन हो गया है। हमको क्या करना है फ्रेंड, यहाँ पे पूछ रहा है ईमेल और phone, forget email, create account, तीन ऑप्शन आ गया है। तो ईमेल और फ़ोन नहीं करना, हमें नया बनाना है। तो नया बनाना है तो create अकाउंट वाले जो ऑप्शन आपको दिख रहा है बस उसी पे क्लिक करना है, क्योंकि हमको नया जीमेल बनाना है, create करना है। तो इस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन खुल के दिख रहा होगा, फॉर my personal use और दूसरा है फॉर वर्क और माई बिजनेस। तो आप अपना अगर पर्सनल यूज के लिए ही आप जब अकाउंट खोल रहे हैं YouTube channel के लिए तो आप यहाँ पर लिखिए फॉर my personal use. तो चलिए हम इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे आप ध्यान से देखते रहिए, बिल्कुल भी स्किप ना करिए। आप एक YouTube channel बहुत अच्छा वाले खोल लेंगे। अब यहाँ पे आ गया फर्स्ट नेम, आप जो भी आपका जो भी नाम है फर्स्ट वो यहाँ पे डाल दीजिए। चलिए हम कुछ भी डाल देते हैं। यहाँ पे मैं अपना नाम डाल लेती हूँ।
यहाँ पे देखिए हम नाम डाल लिए हैं और सरनेम जो नीचे है ऑप्शनल है, आपका मर्जी लिख सकते हैं या नहीं। चलिए हम लिख देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं हम अपना नाम को ऐड कर लिए हैं। उसके बाद नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर देंगे। यहाँ जो नेक्स्ट आपको दिख रहा है ब्लू कलर का, यहाँ पे देखिए फ्रेंड हम क्लिक कर चुके हैं। अब आपको डे जितना है आप उसमें डे डाल दीजिए, कितना तारीख है आपका डेट ऑफ बर्थ। तो चलिए हम डेट ऑफ बर्थ डाल लेते हैं एक, और मंथ डाल देते हैं जो भी मेरा है हम उसको डाल लेते हैं। यहाँ पे देखिए हम डाल लिए हैं अपना डेट ऑफ बर्थ। और नीचे आ गया जेंडर, फीमेल मेल जो भी है चूज कर लीजिए। चलिए हम चूज कर लिए। उसके बाद क्या करना है, नेक्स्ट, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ नेक्स्ट है, हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए आ गया है create अ जीमेल एड्रेस। अब जीमेल बनाना है, उतना काम कर लिए। उसके बाद यहाँ पे create अ जीमेल एड्रेस, तो आप यहाँ पे कुछ भी अपना नाम वगैरह रख के भी कर सकते हैं। तो चलिए हम रख लेते हैं। पहले नाम रख लीजिए, कुछ लेटर ले लीजिए फ्रेंड, और उसके बाद फुल स्टॉप लगाइएगा। Letters, number and full stop को यूज करना है। तो हम ले लिए हैं ना, पहले लेट अक्षर ले लिए हैं, लेटर्स ले लिए हैं, अब नंबर्स का ले लेंगे। कुछ भी यहाँ पे हम नंबर्स ले लेते हैं। चलिए ले लिए हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट करके देख रहे हैं हम। अगर ऑलरेडी अगर इस नाम से बना रहेगा फ्रेंड तो यहाँ पे नहीं लेगा, अगर नहीं बना रहेगा तो ये ले लेगा। नेक्स्ट जैसे ही करेंगे वैसे ही ये उठा लेगा। तो हम यहाँ नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करके देख रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक किए तो ये लिया हुआ है देखिए, तो इसलिए नहीं ये वाला ले रहा है। तो हम ठीक फिर से करके देख रहे हैं यहाँ पे फ्रेंड, फिर से लगा के देखते हैं। इतना ले लेती हूँ और उसके बाद हम इसको यहाँ पे नेक्स्ट कर गए हैं। अब देखिए यहाँ पे ले लिया है फ्रेंड। अब इसके बाद हमको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है अपना जीमेल आईडी का स्ट्रॉन्ग पासवर्ड। तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के लिए आपको यूज करना है लेटर्स, नंबर और सिंबल। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं लेटर्स। चलिए हम ले लिए हैं लेटर्स, ये हो गया। अब हम नंबर ले लेते हैं इस तरह से। उसके बाद सिंबल ले लेते हैं, कोई सा भी सिंबल ले लीजिए आप। चलिए हम ये ले लेते हैं। उसके बाद हम कम से कम आपको आठ लेटर का होना चाहिए, आठ लेटर से सिक्सटीन तक आप रख सकते हैं। तो मेरा शायद आठ हुआ कि नहीं, अभी आठ नहीं हुआ फ्रेंड, तो हमको एक और लेना पड़ जाएगा। तो चलिए हम हैशटैग भी ले लेते हैं। इस तरह से हम स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेते हैं, नेक्स्ट करके देख लेते हैं।
तो हम नेक्स्ट कर लिए। अब देखिए मेरा जीमेल बन चुका है, नया जीमेल। अब यहाँ पे आपको यस I am इन कर दीजिए, आप यहाँ पे कर दिए। उसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन जो दिख रहा है फ्रेंड, यहाँ पे आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। यहाँ जो नेक्स्ट है उस पर आप क्लिक कर दें। तो हम नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दिए हैं। उसके बाद आपको ऐसे करना है, स्क्रॉल करके नीचे की ओर जाना है और I agree कर, इसका पॉलिसी वगैरह कुछ भी है उसको आप I agree कर दीजिए। यहाँ पे चलिए एग्री कर दिए हैं, अलाउ कर दिए हैं। अब अभी इस तरह से हो रहा है फ्रेंड, आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, आप शुरू से मेरे वीडियो में बने रहें। इस तरह से कर लिए। अब देखिए यहाँ पे मेरा बन गया है। यहाँ पे देखिए जस्ट मेरा नीचे देखिए पूनम कुमारी का नाम से यहाँ नीचे बन गया है और यहाँ पर लिख रहा है कोई चैनल नहीं है, तो हमको इसको चैनल बनाना है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। अब जाके हम वो उसको ले लेते हैं, वो जीमेल यहाँ पे आ गया। यहाँ पे देखिए पी लिख रहा है, तो पी वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे है चैनल बनाए। चैनल बनाने का जो एरो दिख रहा है फ्रेंड आपको यहाँ पे चैनल बनाए वाले ऑप्शन पे ही आपको क्लिक कर देना है, चैनल बनाए। तो यहाँ पे आप चैनल बनाए वाले में चले जाइए और यहाँ से आप अपना फ़ोटो इसमें आप लगा दीजिए। पहले जो भी है आपका गैलरी में फ़ोटो वगैरह आप उसको ले लीजिए, जो भी फ़ोटो को आप लगाना चाहते हैं। तो चलिए हम एक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिए, देखिए इस तरह से हम लगा लिए और यहाँ पे हम सेव कर लिए। ये मेरा फ़ोटो हो गया है चैनल में जो रहेगा, इस तरह से हो गया फ्रेंड। यहाँ पे नाम, आपको जो चैनल का नाम रखना है वो यहाँ पे आप रख लीजिए। यहाँ पे पेन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना चैनल का नाम रखिए जो रखना चाह रहे हैं। तो मान लीजिए आपका कुकिंग वाला है तो कुक कुकिंग वर जो भी आपका बैठ रहा है आपका नाम से, तो कुक विथ लिख लीजिए, कुक विथ पूनम हम लिख लेते हैं, कुक विथ पूनम। अगर आपका ब्लॉग है तो लिख लीजिए पूनम ब्लॉग, जैसे भी आपका मर्जी, आप अपना नाम पे आपको जो भी चैनल का नाम सोच रखे हैं बस वही आप डालिए और यहाँ सेव वाले ऑप्शन पे सेव कर दीजिए। यहाँ आप देख सकते हैं ये हो गया। अब हैंडल नेम यहाँ पे देखिए बन के आ गया है, यहाँ आप देख सकते हैं ये हैंडल नेम हो गया। हैंडल नेम को अगर आपको एडिट वगैरह करना है अपना मर्जी से तो आप कर सकते हैं, यहाँ पे आपको जो भी लिखना है कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही रहने देते हैं, हम ऐसे ही रहने देते हैं, सेव वाले ऑप्शन पे वैसे ही छोड़ देते हैं। अब यहाँ आपको नीचे है चैनल बनाए, यहाँ दिख रहा है फ्रेंड आपको। अब इस पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ हम वहाँ पे देखिए क्लिक कर दिए हैं, चैनल बनाए अभी हो रहा है।
अब देखिए यहाँ पे आपको आ गया है चैनल बनाया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये चैनल बन गया है, लेकिन अभी और भी काम बहुत बाकी है। अभी समझिए दस परसेंट काम इसका हुआ है, बाकी नब्बे परसेंट अभी यहाँ से नहीं होगा। क्योंकि देखिए जब भी चैनल कुछ खुलता है तो अभी इस चैनल पे देखिए आप जब ओपन करेंगे तो आपको कुछ नहीं दिखाएगा, बस इस तरह से दिखाएगा। देखिए आप अपना चैनल देखिए इस तरह से दिखा रहा है, और जो चैनल बना रहता है उसका देखिए हम बताते हैं किस तरह से दिखता है। जो चैनल बन बना हुआ है हम आपको दिखाते हैं चैनल बनने के बाद कैसा दिखता है। चलिए देखिए हम यहाँ पे जो है ये मेरा चैनल है। देखिए हम इसको आपको ओपन करके दिखाते हैं। देखिए किस तरह से यहाँ पे देखिए home page, shorts, playlist, community वगैरह सब कुछ आपको यहाँ पे दिखेगा। तो अभी वो सब आपको उस नए वाले चैनल में कुछ भी नहीं आएगा। तो चलिए हम उसको सबसे पहले उसको बनाते हैं। ये नया चैनल जो है इसमें देखिए कुछ भी नहीं निकलेगा। जैसे ही टच क्लिक करेंगे यहाँ पे, जैसे ही टच करेंगे देखिए यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं, बस खाली खाली है। तो वो सब सेटिंग करने के लिए हमें सबसे पहले आपको क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना होगा। तो कहाँ है क्रोम ब्राउज़र, उसको हम पहले खोज लेते हैं फ्रेंड। देखिए मेरा यहाँ क्रोम ब्राउज़र है, ये देखिए कस्टमाइज चैनल को करने के लिए क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना होता है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने का बाद हम यहाँ YouTube channel, यहाँ आपको लोगो दिख रहा है, उसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक कर दिए, कुछ इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है फ्रेंड। यहाँ पे इस तरह से आपको देख रहा है, देखने को मिल रहा है। यहाँ एरो वाले जो निशान है उस पर आप क्लिक कर दें। यहाँ डेस्कटॉप साइड मोड में इसको ओपन कर लें, अगर आपका ओपन नहीं है, मेरा ओपन है इसलिए टिक लगा हुआ है। तो आप एरो वाले निशान पे हाथ रख के डेस्कटॉप साइड मोड में इसको ओपन कर लीजिए। ये ओपन मेरा हो चुका है फ्रेंड। अब उसके बाद यहाँ यू वाले जो ऑप्शन आपको दिख रहा है कोना में, यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहीं पे आपको क्लिक कर देना। अगर नहीं दिख रहा है तो मैं चाहूँगी कि आपको दिख जाए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे यू छोटा सा आपको दिखेगा, क्योंकि डेस्कटॉप मोड में ओपन करने से बहुत छोटा सा दिखता है फ्रेंड। देखिए तो यू वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। हम क्लिक कर दिए यू वाले ऑप्शन पे फ्रेंड। उसके बाद हमको चैनल, चैनल वो जो बनाए हैं उसको लाना है। तो हम यहाँ पे क्लिक करके स्विच अकाउंट करके हम वो जो नया बनाए हैं जस्ट उसको हम पहले यहाँ पे ले लेते हैं, क्योंकि पुराना वाला आ गया। अब देखिए मेरा ये चैनल यहाँ पे आ चुका है, यहाँ पे जो नया बनाए हैं। तो इसको क्या करना है, यहाँ पे जो आपको दिख रहा है यहाँ देखना, यहाँ पे टच करना है आपको। जैसे ही टच करेंगे आपको यहाँ पे देखिए ऑप्शन बहुत छोटा सा आपको देखने को मिलेगा, कस्टमाइज चैनल। देखिए यहाँ पे आपको दिखेगा कस्टमाइज चैनल। आप अपना फ़ोन में देखिए, इसमें अगर नहीं दिख रहा है तो आप कस्टमाइज चैनल का यहाँ पे ऑप्शन आ गया है फ्रेंड, आपको उसी पे क्लिक कर देना है। चलिए हम क्लिक कर दिए हैं।
क्लिक करने के बाद ये क्या होता है, ई टी स्टूडियो इसमें ओपन हो जाता है और आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना होगा ई टी स्टूडियो को। उसी से सारा कुछ डैशबोर्ड वगैरह, एनालिटिक्स वगैरह हम देख सकते हैं कि कितना व्यूज़ क्या है। यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर दें। यहाँ हम क्लिक कर दिए। उसके बाद आपको नीचे की ओर देखिए, एकदम कोना में नीचे की ओर आपको एकदम छोटा सा देखिए सेटिंग का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा होगा। यहाँ देखिए छोटा सा सेटिंग दिख रहा होगा आपको, हम बड़ा किए हैं इसको दिखाने के लिए आपको, तो इसी पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ गया है, पहला में आ गया जनरल, दूसरा में चैनल, तीसरा में upload default, permission, community, creator, demographic, agreements. तो आपको सबसे पहले जनरल वाले ऑप्शन में क्या आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है U S D U S dollar. तो आपको क्या करना है, अगर आप इंडियन हैं तो यहाँ पे आप क्लिक कीजिए सिंपल, ये जो एरो नीचे की ओर है इस पर क्लिक करिए, ये ओपन होगा। आप अगर इंडियन हैं तो यहाँ I N R को सेलेक्ट कर लीजिए। I N R देख लीजिए कहाँ है, आप ऐसे करके देख लीजिए पहले। इसमें बहुत छोटा-छोटा दिखता है, देखने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है फ्रेंड, तो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा। I N R कहाँ पे है, मुझे भी तो दिखाई नहीं दे रहा है अभी फ्रेंड। I N R, हाँ देखिए यहाँ पे I N R आ गया। देखिए यहाँ पे इंडियन रुपीज़ I N R आपको दिखाई दे रहा है फ्रेंड। तो आपको उसी को सेलेक्ट कर लेना होगा ताकि इंडियन रुपीज़ में शो करे आपका। जब भी पैसा चैनल मोनेटाइज होगा तो आपको इंडियन रुपीज़ में शो करेगा सब कुछ। तो चलिए फर्स्ट काम तो ये कर लिए। अब आपको सेकेंड में चैनल, चैनल वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। हाँ चैनल है, इस पे क्लिक कर दिए। उसके बाद यहाँ पे देखिए आ गया है बेसिक इन्फो। यहाँ पे आपको देख रहा, दिख रहा होगा फ्रेंड, यहाँ पे देख सकते हैं आप यहाँ पे कि बेसिक इन्फो का आ गया। तो यहाँ पे क्या करना है, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सेलेक्ट कंट्री कर लेना, हम कहाँ से हैं, हम जहाँ से भी हैं, इंडिया से हैं कि पाकिस्तान से हैं कि बांग्लादेश से हैं, जहाँ से हैं आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो हम इंडियन हैं तो हम इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं, खोज लेते हैं फ्रेंड कि इंडिया कहाँ है। तो ये रहा देखिए इंडिया, यहाँ पे हम उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, हम इंडिया से हैं भाई। अब यहाँ पे हो गया है, यहाँ पे देखिए आ रहा है सेकेंड में ऑप्शन कीवर्ड। तो आपका जो चैनल का नेम है उसी आधार पर आप कुछ कीवर्ड रख लीजिए। जैसे कि मान लीजिए मेरा कुक चैनल है, ठीक है, तो उसी को घुमा फिरा के लिख लेना है कुक। सबसे पहले तो वही लिखेंगे चैनल का नाम, कुक विथ पूनम, हम ये लिख लिए। फिर यहाँ पे ये कॉमा वाले पे चले जाइए या नहीं, फिर इस पे ये जो एरो आपको दिख रहा है इस पे आप चले जाइए। इस तरह से ये टैग बन जाएगा आपका, यहाँ पे कीवर्ड बन जाएगा। कुक विथ पूनम हो गया। फिर आप इसको पलट के लिख, लिख लीजिए पूनम विथ कुक, यानी उलट पुलट की कि लोग कैसे भी सर्च करें मेरा चैनल आ जाए। तो पूनम With cook, Poonam with cook. इसी तरह से आप जो भी दो चार दस रख लीजिए अपना अनुसार से यहाँ पे कीवर्ड। उसके बाद ये डन हो गया, यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन आएगा फ्रेंड, यहाँ पे देखिए सेव है, इस पर क्लिक कर दीजिए, सेव हो जाएगा। फिर से आपको यहाँ पे जाना है सेटिंग वाले ऑप्शन, फिर से ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ जो छोटा सा दिख रहा है, ये दो काम हुआ आपका चैनल का और ये हो गया। अब एडवांस सेटिंग करना है, यहाँ जो एडवांस सेटिंग है उस पर क्लिक करना है। एडवांस सेटिंग में अगर आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो यहाँ पे लिख, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको करना होगा yes set this channel as made for kids. अगर आप बच्चे के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप no set this channel is not for kids, तो हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं क्योंकि हम बच्चे के लिए चैनल नहीं बना रहे हैं फ्रेंड, तो इसको सेलेक्ट हम कर लेते हैं। देखिए इस तरह से सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है फ्रेंड। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए इस तरह से, ये सेव हो गया। फिर आपको जाना है ई टी स्टूडियो, फिर यहाँ पे आपको जो सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है उसी में क्लिक कर देना है फ्रेंड। अब वीडियो लंबा हो सकता है फ्रेंड, माफ़ कीजिएगा, लेकिन आप सीख जाइएगा YouTube Channel, एक बढ़िया सा YouTube Channel बनाने के लिए जो फास्ट में ग्रो करेगा आपका, ए To जेड हम बताएंगे। फिर चैनल वाले ऑप्शन पे ही जाइए फ्रेंड। तो हम लोग बेसिक इन्फो कर लिए हैं, इंफॉर्मेशन, एडवांस सेटिंग और फीचर एलिजिबिलिटी को करना है। फीचर एलिजिबिलिटी देखिए यहाँ पे कर लेना है, यहाँ पे सबको इनेबल करना होगा। देखिए यहाँ पे एक इनेबल है और आपको ये वाला भी इनेबल करना होगा और ये वाला भी इनेबल। तो ये दोनों इनेबल करने के लिए आपको क्या होगा फ्रेंड, यहाँ पे देखिए यहाँ पे आपको अपना वेरीफाई फ़ोन नंबर करना होगा। तो इस पे वेरीफाई फ़ोन नंबर वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके अपना फ़ोन को वेरीफाई कर लीजिएगा। जैसे ही वेरीफाई आपका फ़ोन नंबर हो जाएगा तो आपका वो इनेबल हो जाएगा। और ये जो है तीसरा में एडवांस फीचर, यहाँ पे देखिए तभी आप ये सब इनेबल होगा तभी आप थंबनेल वगैरह लगा सकते हैं और 15 मिनट से लॉन्ग ज़्यादा वीडियो को बना सकते हैं, अन्यथा नहीं बना पाएंगे। तो आपको ये सब इनेबल कर लेना होगा। यहाँ पे अपना एक आईडी से आपको यहाँ पे वेरीफाई कर लेना होगा। यहाँ आपको कोई सा भी आईडी देना होगा, वैलिड आईडी, और उससे अपना वेरीफाई को कर लेना होगा। तो आप ये दोनों काम आप कर लीजिए फ्रेंड। उसके बाद जब वो काम हो जाएगा सबसे पहले और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद अपलोड डिफ़ॉल्ट, अपलोड डिफ़ॉल्ट में यहाँ पे विजिबिलिटी को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ डिस्क्रिप्शन में आप क्या लिखना चाह रहे हैं आप अपना यहाँ पे लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन जैसे कि हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा कुक का चैनल है, मैं इस पर रोज़ एक वीडियो डालूंगी या महीना में एक डालूंगी या सप्ताह में एक डालूंगी, मैं कहाँ से हूँ, अपना इन्फॉर्मेशन उसमें बता देना, अपना चैनल का नाम वगैरह ऐसा मेंशन कर देना है। डिस्क्रिप्शन वही हुआ, ठीक है फ्रेंड। अब यहाँ पे सेलेक्ट विजिबिलिटी, विजिबिलिटी को सेलेक्ट कर लेना होगा यहाँ पे आपको। तो जो आप हमेशा यहाँ पे अनलिस्टेड रखिएगा, यहाँ पे अनलिस्टेड। अब एक टैग बना लेना है, जैसे हैशटैग करके हैशटैग कुक, जो भी आपका चैनल का नाम है उसको इस तरह से आपको बना लेना होगा। यहाँ पे देखिए हम बना लिए हैं, इसी तरह से आपको बना लेना होगा और सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सेव कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पे एडवांस सेटिंग है, यहाँ पे चले आइए। यहाँ पे है ये जो है स्टैंडर्ड youtube लाइसेंस, इसी में रहने दीजिएगा आप, इसको चेंज मत कीजिएगा। यहाँ पे वीडियो लैंग्वेज क्या है, आपका वीडियो लैंग्वेज क्या रहेगा, हिंदी में बोलिएगा, इंग्लिश में, बंगला में क्या बोलिएगा कि चाइना चाइनीज़ में बोलिएगा, जो बोलना है यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो हम हिंदी में बोलते हैं फ्रेंड, तो हम हिंदी को सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हिंदी का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है। अगर आप इंग्लिश में बोलते हैं तो इंग्लिश में कर लीजिएगा। तो चलिए हम हिंदी कर लिए हैं। अब टाइटल डिस्क्रिप्शन का लैंग्वेज क्या होगा, तो उस वाले ऑप्शन पे हम क्लिक कर लेंगे। अब टाइटल में जो लिखेंगे और डिस्क्रिप्शन क्या रहेगा, तो मेरा इंग्लिश रहेगा टाइटल और डिस्क्रिप्शन। तो हम इंग्लिश वाले ऑप्शन पे जाके यहाँ देखिए इंग्लिश है, इस पे हम कर लेंगे। ये इंग्लिश हो गया फ्रेंड, इतना काम हो गया। अब उसके बाद यहाँ है मेन काम ये रह गया। देखिए यहाँ पे आपको कि कमेंट वगैरह को ऑन करना है या ऑफ करना है, जो भी आप अपने अनुसार से इसको कर सकते हैं। तो हम कमेंट अगर आप चाहते हैं कि ऑन रहे तो कि लो, ताकि लोग आपको फीडबैक वगैरह दे सकें तो आप ऑन रखिए, अगर ऑफ करना चाहते हैं तो ऑफ रखिए, वो आपका मर्जी। और सेव वाले ऑप्शन पे सेव कर लीजिए। बाकी इसमें आपको कुछ भी नहीं करना फ्रेंड, और सेव वाले ऑप्शन पे करके सेव कर लीजिए। सेव करने के बाद आपको सेव यहाँ पे कर लीजिए। देखिए इस तरह से सेव हो चुका है। और फिर से आपको सेटिंग, वही कोना में जो आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, फिर से आपको सेटिंग में जाना है फ्रेंड। अभी भी पूरा काम नहीं हुआ। एक अच्छा सा चैनल खोलने के लिए बहुत टाइम लगता है फ्रेंड। तकरीबन जब हम शुरू शुरू चैनल खोलेंगे, खोले थे फ्रेंड, तो हमको तीन से चार घंटा लग गया था उसको सीखने और समझने में। तो इसके बाद आपको आ गया यहाँ परमिशन। परमिशन वाले ऑप्शन पे यहाँ पे देखिए आपका बन गया है, जो भी जीमेल वगैरह है, आप ऑनर हैं, ये सब, इस सबको कुछ भी नहीं करना है, क्लोज कर दीजिए, आप आगे बढ़ दीजिए। इसमें फिर से सेटिंग को आपको ओपन कर लीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे आ जाइए, यहाँ पे इसमें देखिए इसमें क्या है, आप क्लोज करिए या तो टेक सर्वे जो भी लेना चाह रहे हैं आप अपना मर्जी के अनुसार ले सकते हैं। कम्युनिटी वगैरह यहाँ पे है, देखिए इसमें कुछ है कि ब्लॉक वर्ड्स, जैसे कुछ गाली वगैरह ये सब होता है तो आप उसमें लिख के कि हाँ ये सब शब्द बोले तो ब्लॉक्स हो जाए, तो आप यहाँ पे यहाँ पे लिख के रख सकते हैं अपना अनुसार से, अपना मर्जी से। यहाँ पे डिफ़ॉल्ट हो गया। यहाँ पे कमेंट वगैरह आपको कुछ मतलब कि जैसे कि कोई शांतिपूर्वक करता है तब तो कर सकता है। होल्ड पोटेंशियली इम्प्रूवेट चैट, तो आप इस वाले ऑप्शन पे अपना मर्जी के अनुसार जैसा आप जिस तरह का वीडियो बना रहे हैं उस टाइप से आप अपना मर्जी के अनुसार ये सब कर लीजिए फ्रेंड। आप यहाँ पे और उसके बाद यहाँ पे एग्रीमेंट वगैरह में कुछ नहीं करना है। क्रिएटर यहाँ पे बता दी, कम्युनिटी वगैरह भी मैं बता दी हूँ फ्रेंड। तो आपको यहाँ पे तो आप कुछ समझने का कोई दिक्कत नहीं हो सकता है, आप हर कुछ समझ गए होंगे। अपलोड डिफ़ॉल्ट में भी हम सारा कुछ बता ही दिए हैं फ्रेंड, एडवांस सेटिंग में भी हम बता दिए हैं आपको। यहाँ पे देखिए हम सारा चीज़ बता दिए हैं। अब आपको एक चीज़ इसमें मेरा छूट गया था, एडवांस सेटिंग में आपको क्या करना है, कैटेगरी को सेलेक्ट कर लेना है फ्रेंड। यहाँ जो है अपलोड डिफ़ॉल्ट में जाके एडवांस सेटिंग में एक कैटेगरी का ऑप्शन मिलेगा आपको, उस वाले ऑप्शन पे जाइए और जो भी कैटेगरी पर आप वीडियो बना रहे हैं, कार एंड व्हीकल्स या कॉमेडी है, एडुकेशनल है, एंटरटेनमेंट है या कुक है, फिल्म है, यहाँ पे बहुत तरह के यहाँ पे है। जो भी आपका कैटेगरी है पहले आप उसको सेलेक्ट ज़रूर कर लें। तो अगर ब्लॉग्स है तो पीपल एंड ब्लॉग्स को सेलेक्ट कीजिए, जो भी है आपका यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिएगा फ्रेंड, आप अपने अनुसार से। तो चलिए मेरा हम कुछ भी कर लेते हैं यहाँ पे भी फ़िलहाल में सेलेक्ट, बाकी आप अपना मर्जी से कर लीजिएगा। तो चलिए हम कर लेते हैं। यहाँ पे कुक का तो यहाँ पे दिखा नहीं रहा है friend, news and politics, pet and people and blogs, non profits, science and technology, sports, events, music, हाँ how to and style, इस पे हम क्लिक कर लेते हैं और सेव कर देते हैं फ्रेंड। अभी फ़िलहाल इसी पे हम क्लिक करके इसको सेव कर लिए हैं। अब यहाँ पे एनालिटिक्स वगैरह सारा ओपन हो गया। अब हम आपको दिखाते हैं कि चैनल में क्या परिवर्तन होता है। तो चलिए हम आपको यहाँ पे अब देखिए यहाँ पे है कि आप अपना मर्जी से ब्रांडिंग वगैरह जैसे यहाँ पे आप लगा सकते हैं। बैनर, बैनर लगाना है तो यहाँ से अपलोड वाले ऑप्शन पे जाइए, आप अपलोड बैनर जो बना रखे आप पहले से यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। आप अपना वीडियो में वाटर मार्क वगैरह जो आता है उसको भी आप लगा सकते हैं, अपना लोगो मान लीजिए यहाँ पे लगा सकते हैं अपना मर्जी से। यहाँ बेसिक इन्फो में आप चैनल नेम, हैंडल और डिस्क्रिप्शन आप यहाँ पे लिख के और कोई सा भी सोशल मीडिया अकाउंट का ऐड यहाँ पे लिंक कर सकते हैं, अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी आपका लैंग्वेज है यहाँ पे आप सेलेक्ट करके आप पब्लिश कर दीजिएगा। तो इस तरह से आपका सारा यहाँ पे समझिए चैनल ओपन हो जाएगा फ्रेंड। अब उसके बाद यहाँ पे चलिए हम बैक जाके आपको youtube में अब दिखाते हैं कि अब वो चैनल कैसे दिखने लगा है। देखिए चलिए देखिए यहाँ पे मेरा लोगो आपको कोना में दिख रहा है जो हमने सेट किया है। यहाँ पे चैनल देखे वाला पे चलते हैं, देखिए वीडियो मैनेज करें ये वो, इसमें देखिए इस तरह से अभी तो ना तो कोई वीडियो वगैरह, अब आपका ये रेडी है चैनल वीडियो अपलोड करने के लिए फ्रेंड। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करके सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले फ्रेंड। जब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।